नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है शुक्र ग्रह ग्रह के बुरे व अनिष्ट प्रभाव को दूर करना। आज की दुनिया में शुक्र ग्रह का बहुत अधिक महत्व है। ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को बहुत महत्वता दी गई है, क्योंकि जो काल पुरुष की कुंडली है उसके दूसरे भाव में वृषभ राशि आती है और सप्तम भाव में तुला राशि आती है, और शुक्र को ही जो है धन का कारक माना गया है। आज का ये भौतिकवादी युग जहाँ पर आदमी का कोई भी काम धन के बिना नहीं चलता, वहाँ पर अगर शुक्र जैसे ग्रह की बात करें तो शुक्र जैसे ग्रह का इतना महत्व है कि अगर शुक्र आपको नेगेटिव इफेक्ट देने लगा तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप शुक्र को तुरंत ठीक करें, नहीं तो आपके घर की फाइनेंशियल पोजीशन बिगड़ सकती है। शुक्र के बारे में बात करने से पहले हम बात करें कि ये शुक्र अल्टीमेटली है क्या। मेरे हिसाब से शुक्र एक मोह माया है, क्योंकि मानव जो है वो मनुष्य जो है वो जीवात्मा है। मनुष्य में एक हर जीव में एक आत्मा होती है, और ये जीवात्मा क्या है असल में भगवान विष्णु का अंश है। और आपस में जो आपको पूरे संसार में जो पूरी मोहमाया दिखाई देती है, कपड़े, मकान, बैंक बैलेंस, हीरे जवाहरात, गाड़ियाँ, लग्जरी गाड़ियाँ, विदेश यात्राएं, कंप्यूटर, इलेक्ट्रॉनिक सामान, ये सब चीज़ें जो हैं इन सब का कारक ग्रह है शुक्र। और शुक्र के लिए की जाती है माता लक्ष्मी की पूजा, क्योंकि रीजन क्या है कि ये जो माया है ना, ये जो जितनी मोह माया है पूरे संसार में कि हर आदमी को देखो, जिसको देखो वो पैसे की तरफ दौड़ रहा है, यानी आदमी को जरा सा पता लगे कि मेरे पैसे का लॉस हो गया वो परेशान हो जाता है। तो ये माया ही असल में लक्ष्मी है, और हम सब में भगवान विष्णु का अंश है, और हम भगवान विष्णु का अंश होने के कारण भगवान विष्णु लक्ष्मी जी से मिलना चाहते हैं। तो हर इंसान जो है माया की तरफ दौड़ रहा है, यानी हर इंसान बिना पैसे के रह नहीं सकता। और ये बात खासियत है कि ज़िंदगी में पैसे का बहुत अहम महत्व है। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि अगर हमारी कुंडली में बैठा शुक्र अपनी दशा या अंतर्दशा में हमें कोई नेगेटिव प्रभाव दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में हमें उसके अनिष्ट प्रभाव को दूर करने के लिए उसको शांत करना आवश्यक है। वैसे तो शुक्र जो है एक शुभ ग्रह है, पर कई बार क्या होता है वो कुंडली में अनिष्ट भावों का स्वामी बन जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बात करें, अब हम अगर मीन लगन वालों की बात करें तो मीन लगन वालों का स्वामी ग्रह होता है गुरु, और उनकी कुंडली में अष्टम भाव का स्वामी होता है, तुला राशि आती है, उसका स्वामी होता है शुक्र। अब गुरु और शुक्र में आपस में लड़ाई है, एक देव गुरु है, एक दैत्य गुरु है। इसलिए मीन लगन के जातक को जब शुक्र की दशा आती है तो बहुत प्रॉब्लम सहन करनी पड़ती है, क्योंकि अष्टमेश गुरु उनको बहुत नेगेटिव इफेक्ट देता है। इसलिए जरूरी है ऐसे गुरु का उपाय किया जाए। इस प्रकार अगर हम धनु लगन की कुंडली में देखें तो उनका लगन का स्वामी गुरु बनता है और उनका छठे भाव का स्वामी जो है शुक्र बनता है। शुक्र की दशा आती है तो आपको प्रॉब्लम होगी। इसलिए सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि आपको शुक्र के उपाय कब कब करने हैं। पहली बार तो शुक्र के उपाय तब करने जरूरी हैं आपके लिए जब आपके शुक्र आपकी कुंडली में छठे, आठवें या बारहवें भाव का स्वामी हो।
कैसे? जैसे मीन लगन में शुक्र अष्टमेश हो, धनु लगन में छठे भाव का स्वामी हो, वृश्चिक लगन में बारहवें घर का स्वामी हो, और साथ ही जब उसकी दशा या अंतर्दशा आए और उसमें आपको नेगेटिव पता लगे, या शुक्र नीच राशि में हो, यानी शुक्र अगर कन्या राशि में विद्यमान है तो शुक्र नीच का है और उसको सही करना जरूरी है। तो ये एक उपाय तो इसलिए जरूरी है। दूसरा, यदि आपको कोई धन के संबंध में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, आपको धन के लिए ऐसा लग रहा है कि आपके घर में कभी पैसे की बचत ही नहीं होती, यानी पैसा तो आ रहा है पर पैसा रुक नहीं रहा, तो एक ये प्रॉब्लम है, इसलिए आपको शुक्र का उपाय करना जरूरी है। आप नौकरी की तलाश में हैं, विदेश यात्रा करना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में जरूरी है आप शुक्र का उपाय करें। आपका व्यापार नहीं सही चल, चल रहा, आपको लग रहा है व्यापार में बहुत उतार चढ़ाव आ रहा है, जितना मेहनत कर रहे हैं उतना रिजल्ट नहीं आ रहा, मकान सामान हमारा डंप हो रहा है, बिक नहीं रहा, तो ऐसी स्थिति में शुक्र का उपाय करना जरूरी है। यहाँ मैं एक विशेष बात बताऊँ, अगर आपकी दुकान है तो आप क्या करें, अपनी दुकान पे लक्ष्मी जी की ऐसी फोटो लगाएँ जिसमें लक्ष्मी जी खड़े हों, खड़ी हुई लक्ष्मी जी की फोटो लगाएँ जिसमें लक्ष्मी जी चलती रहें, क्योंकि जो बैठी हुई लक्ष्मी जी की फोटो है वो घर में लगाई जाती है कि घर में लक्ष्मी स्थिर रहे, लेकिन व्यापार में लक्ष्मी जी का चलना जरूरी है कि इधर से हमारे पास पैसा आया और इधर हमने उसको इन्वेस्ट कर दिया, यानी पैसा आता रहे और इन्वेस्ट करते रहें और हमारा काम चलता रहे। तो खड़ी हुई लक्ष्मी जी की फोटो लगाइए और रोज उनकी पूजा करिए तो आपको व्यापार में लाभ होगा। तो अब ये और साथ ही इसके अलावा अगर आप डायबिटीज़ की बीमारी से पीड़ित हो या लेडीज़ में कोई यूट्रस वगैरह की प्रॉब्लम चल रही हो, मेंसेस वगैरह की कोई प्रॉब्लम हो, पीरियड्स की प्रॉब्लम हो, वो उपाय करें। जिनको किडनी वगैरह की बीमारी से पीड़ित हो या आपके शरीर में चर्म रोग हो, कोई त्वचा में कुछ खारिश खुजली वगैरह रहती हो, कोई स्किन की इन्फेक्शन वगैरह हो, इन सब का कारक शुक्र है। जैसे कईयों को सफ़ेद त्वचा में दाग वगैरह होते हैं, कुष्ठ रोग वगैरह होता है, इन सब चीज़ों का कारक शुक्र है। तो आप शुक्र को शांत रखिए। अब मैं आपको बताती हूँ शुक्र को शांत करने के उपाय। मैंने अपनी तरफ से कोशिश करी है आपको ऐसे उपाय बताऊँ जो बिल्कुल सिंपल हों। पहला उपाय मैं बताती हूँ कि अगर आपको घर में जो मैंने आपकी चीज़ें बताई उसमें शुक्र आपको नेगेटिव फल दे रहा है, सबसे पहले रूटीन बना लीजिए कि आप खाना खाने से पहले बैठे, उससे पहले आप रोटी गाय को खिला दीजिए, कम से कम दो रोटी आप गाय को खिला दीजिए, आप खाना खाने तब बैठें। दूसरा, अगर आपकी शुक्र की दशा या अंतर्दशा चल रही है और आपको बहुत नेगेटिविटी मिल रही है, ऐसा लग रहा है कि काम रुक रहे हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही या किसी की शादी नहीं हो रही, कोई विदेश जाने की कोशिश कर रहा था विदेश नहीं जा पा रहा, हर तरीके से नेगेटिव रिस्पांस, व्यापार नहीं चल रहा, तो आप क्या करिए, एक लक्ष्मी नारायण मंदिर ढूंढिए, वहाँ माता लक्ष्मी नारायण जी के संग विद्यमान होंगी। लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाने के लिए लीजिए एक मावा मिश्री, मावा और मिश्री, एक गुलाब के फूलों की माला और एक गुलाब की अगरबत्ती, और वहाँ लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाकर भोग लगाइए। उसके बाद उस प्रसाद को लेके आइए और नौ वर्ष से कम उम्र की जो कन्या होती हैं, जिनको माता जी के उसमें कन्या को जिमाते हैं, उन कन्या को भोग खिलाइए। और अगर आपकी श्रद्धा हो तो आप उन कन्या को लाल रंग की चुनरी भी भेंट कर सकते हैं। तो शुक्र का एक तो ये उपाय हो गया। दूसरा एक बात मैं आपको बताऊं कि अभी आ रही है दिवाली।
तो शुक्र का उपाय करने का बेहतरीन समय है दिवाली, कि आप दिवाली की पूजा से पहले एक लाल रंग की साड़ी और सुहाग की सामग्री निकाल लें। यानी जैसे दिवाली की पूजा आपको शाम को करनी है, दिन में ही आप एक लाल रंग की साड़ी और सुहाग की सामग्री निकाल कर किसी सुहागिन स्त्री को दें और नियम बना लें कि हर दिवाली से पहले, पूजा से पहले आप ये उपाय करेंगे। इसके अलावा क्या करें कि एक विशेष बात कि आप दिवाली पर लाइटें जलाते हैं, रोशनी करते हैं कि घर में बिल्कुल रोशनी करते हैं। किस लिए करते हैं कि माँ लक्ष्मी आपके घर में आए। तो इसलिए नियम बना लें कि जैसे ही शाम हो आपके घर में, पूरे घर में एक बार रोशनी कर दीजिए। घर का ऐसा कोई भी कमरा या आपका लेटरिन बाथरूम भी नहीं होना चाहिए कि जहाँ रोशनी ना हो। इसे कहते हैं कि जब आप घर में रोशनी करेंगे तो लक्ष्मी आपके घर में विद्यमान होंगी। और लक्ष्मी जी के बारे में कहा जाता है कि वो शाम को पाँच से सात के बीच में भ्रमण करती हैं। और जिस जिस घर में मधुर आवाज़ें आ रही होती हैं, सुख समृद्धि की आवाज़ें आ रही होती हैं, पूजा पाठ की आवाज़ें आ रही होती हैं, सदस्य प्यार से बैठे होते हैं, उस घर में लक्ष्मी जी अवश्य प्रवेश करती हैं। इसलिए कोशिश करिए, अगर आपके घर में लड़ाई झगड़ा भी होता है तो तय कर लीजिए कि शाम को पाँच से सात के बीच में तो नहीं लड़ना, क्योंकि आप लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं तो जम के करिए, पर ऐसा मत करिए कि आपके घर में पैसा ही आना बंद हो जाए। तो कोशिश कर लिए कुछ भी लड़ाई झगड़ा होना है वो पाँच से सात के बीच में तो करना ही नहीं है। दूसरा, एक तो घर में पूरी लाइट जलानी है, पूरे घर में एक बार रोशनी कर दो, उसके बाद आप बंद कर दो। फिर लड़ाई झगड़ा आपको शाम को पाँच से सात के बीच में बिल्कुल नहीं करना है, ऐसी कोई बात आपको नहीं उठानी। इसमें घर की महिलाएँ ध्यान रखें कि किसी भी बात की भी, किसी भी चीज़ की डिमांड वो शाम को पाँच से सात के बीच में नहीं करें और जिससे कोई विवाद हो जाए। दूसरी आपको ये बात रखनी है, आपके घर की झाड़ू। जनरली लेडीज़ क्या होती हैं, झाड़ू मारी और उसको फेंक दिया, आज यहाँ रख दी, कल वहाँ रख दी, और जो घर बात आता है कई बार गेट, गेट के बाहर ही झाड़ू मिलती है, तो संभाल के रखिए झाड़ू। ये झाड़ू आपका धन का कारक है। झाड़ू रखने की एक जगह बना लीजिए कि आपको झाड़ू मार के उस जगह रखनी है, वो जगह ऐसी हो किसी को आपकी झाड़ू दिखाई ना दे। और रेगुलर अपनी झाड़ू एक ही जगह रखिए, झाड़ू की जगह मत बदलिए। आप झाड़ू की जगह बदलेंगे आपकी इनकम भी ऊपर नीचे होगी। और साथ ही शाम के समय कभी भी झाड़ू मत मारिए। और सुबह के समय जो घर की स्त्री है, मेन स्त्री जो घर की है, वो क्या करे कि सुबह उठते ही सबसे पहले एक साफ बर्तन में पानी ले या साफ बाल्टी में पानी ले और आपका जो मेन गेट है जहाँ से आप एंट्री करते हैं वहाँ पर पानी को बाहर डालें। घर से खड़ा होकर पानी को बाहर डालिए जिससे वो पानी बाहर जाए। पानी जो है शुक्र जल का कार, जल जो है शुक्र का कारक है, तो वो जाएगा तो आपके घर में पैसा आएगा। साथ ही अगर आपकी कुंडली के छठे भाव में ध्यान से देख लीजिए या किसी पंडित को दिखा लीजिए, छठे भाव में शुक्र चंद्रमा नहीं बैठा है तो आप शुक्र के उपाय के तौर पर गर्मी के दिनों में प्याऊ भी लगा सकते हैं। यानी प्याऊ के रूप में मतलब कि वहाँ पे आप कहीं पानी के घड़े रखकर लोगों के पीने की व्यवस्था करा सकते हैं। छठे घर में अगर आपके चंद्रमा नहीं है। इसके साथ ही आपकी कुंडली में अगर शुक्र नेगेटिव है, नेगेटिव प्रभाव दे रहा है, पैसे की तंगी आ रही है, घर में कोई टेंशन है, फटे हुए कपड़े मत पहनिए, जले हुए कपड़े मत पहनिए और हमेशा परफ्यूम का इस्तेमाल करें। कैसा भी परफ्यूम लगाएं, क्योंकि परफ्यूम ही शुक्र का कारक है। जितना आप परफ्यूम लगाएंगे उतनी आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी।
इसके साथ ही शुक्र क्या है, कई बार कुंडली में द्वादश हो जाता है, जैसे वृश्चिक लगन में द्वादश हो गया, शुक्र द्वादश भाव में बैठ गया तो धन तो देता है पर जीवन साथी की तबीयत खराब करता है। इसलिए अगर आपके जीवन साथी की तबीयत खराब चल रही है तो आप नीले रंग के फूल लीजिए और किसी सुनसान जगह पर जाकर फूल को शुक्रवार के दिन, महीने का जो पहला शुक्रवार आए, उसको ज़मीन में गाड़ दीजिए, तो उससे आपके जीवन साथी की तबीयत ठीक रहेगी। तो ये मैंने आपको छोटे-छोटे उपाय बताने की कोशिश करी है कि अगर आप इन उपायों का प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से आपका शुक्र बढ़िया होगा। नियम बना लीजिए कि आपको गाय, गाय का ग्रास निकालना है और शुक्र आपका पॉजिटिव होगा, तभी आपकी ज़िंदगी में पैसा आएगा। क्योंकि आज की ज़िंदगी में किसी भी आदमी की सफलता का आकलन इसी बात से किया जाता है कि उसके पास कितना धन है, क्योंकि एक भौतिकवादिक युग है और हम सब मोह माया में फंसे हुए हैं। इसलिए हमारे जीवन में शुक्र का बहुत महत्व है। इसलिए अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही, आपकी विदेश यात्रा नहीं हो रही, किसी की शादी नहीं हो रही, किसी का मकान नहीं बन रहा, इन सब का कारक शुक्र है। किसी की इच्छा पूरी नहीं हो रही, कोई बीमारी चल रही है, डायबिटीज़ है किसी को, किसी की किडनी की प्रॉब्लम है, अगर इस स्किन में कोई प्रॉब्लम है, अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है या आपके कुंडली में ऐसे ग्रह की दशा चल रही है जहाँ पर शुक्र आपका छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी है, तो आपके लिए जरूरी है इन उपाय को करें। ये छोटे छोटे उपाय हैं, नियम बना लीजिए। घर में शाम को लाइट करनी है, शाम को लड़ाई झगड़ा नहीं करना, झाड़ू को एक जगह पे रखना है। आप छोटे छोटे उपाय एक बार आप करेंगे तो आपको लाभ होगा, आपके घर में सुख समृद्धि होगी और आप एक अच्छा अपना जीवन महसूस करेंगे। इसलिए अब की बार दिवाली पे निश्चित रूप से एक लाल रंग की साड़ी को जरूर किसी सुहागिन महिला को दीजिए। और वैसे भी रूटीन में आपको जब भी किसी भी कार्य की पूर्ति के लिए जाना हो, आप कोई बिजनेस करते हो, कोई नई काम शुरू कर रहे हो, तो पहले किसी सुहाग सामग्री शुक्रवार को किसी महिला को दे दीजिए। सुहागवती स्त्री को सुहाग सामग्री का दान करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। और अपनी पत्नी को लेकर कभी भी आप कोर्ट कचहरी मत जाइए। कोर्ट कचहरी का संबंध नेगेटिव होता है। आप जीवन साथी को कोशिश करिए जीवन साथी के संग कभी भी कोर्ट कचहरी इकट्ठे ना जाएं। अगर जाना हो तो जीवन साथी को अकेले भेजिए, उसके संग मिलकर कभी आप कोर्ट कचहरी मत जाइए, कोशिश करिएगा। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।